बार-बार हमारे सामने एक ऐसा विकलब रखा जाता है कि हम अपने आप उस विकलब की तरफ चले जाएं जिस विकलब की तरफ हमको भेजने का परियास किया जा रहा है जैसे थंडा मतलब, थंडा मतलब, कोका कोला, कोका कोला होता है थंडा मतलब, नारियल पानी नहीं होता है, लसी, सत्तू, दही, इस अब थंडा नहीं होता है, मिसरी, इस अब थंडा होता है और नहीं होता है, तो कोका कोला किसे थंडा मतलब हो गया, क्योंकि आपके दिमाग में डाल दिया गया कॉलेज की दिवाल पे ठंडा मतलब कोका कोला अमिर खान बोला ठंडा मतलब कोका कोला कैट्रीना कैफ बोली ठंडा मतलब कोका कोला सचिंतेंदुलकर बोला ठंडा मतलब कोका कोला पूरा देश बोल रहा है ठंडा मकलब को का खोला ऐसे देश चलेगा अब की बार भाजपा सरकार नहीं है सहाब अब की बार बिग्यापन की सरकार है आप ये अपने दिमाग में डाल लीजिए एडवर्टाइजमेंट की सरकार है और ये एडवर्टाइजमेंट ऐसे नहीं होता है कोई अगर आपका दोस्त हो तो उसको पूछिएगा कि अख़बार में अगर हम अपना फोटू छपवाना चाहते हैं तो कितना माल लगेगा बताना जरा कितना पैसा लगेगा दस सकेंद अगर टीवी पे आएंगे तो कितना पैसा लगेगा विपक्ष कमजोर है यह ऐसा सच नहीं है सत्तर साल मान लिजे कोई पाटी राज किया हो अचानक से वो कमजोर कैसे हो गया है क्योंकि उसको जो मजबूत बनाने वाली सक्तियां थी न वो अपना पाला बदल लिया है